Rolling frames entertainment के एक नए podcast में आप सबका स्वागत है। तो आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं, और रादर एक टॉपिक नहीं, दो टॉपिक हैं जो इंटरलिंक्ड टॉपिक जिन्हें मैं कहूँगा। एक है वर्कआउट ड्यूरिंग पीरियड्स, क्योंकि ये एक रेगुलर साइकिल होता है जो कि एक्टिव वुमेन के लाइफस्टाइल में होता है, जो कि एक लगभग 12-13 साल की उम्र से एक वेल डेवलप्ड वुमेन जो कि एक एडोलेसेंट एज से लेके लगभग 45-50 साल की उम्र तक ये साइकिल, menstruation साइकिल जो है वो एक्टिव रहता है फीमेल्स में। और इसी दौरान उनकी टीनेज होती है, इसी दौरान उनकी कॉलेज होता है, इसी दौरान उनका प्रोफेशनल डेवलपमेंट होती है, काम की, करियर की, और साथ ही साथ फिट रहने का भी एक दायित्व उनके ऊपर रहता है कि हमने फिटनेस को अपनी लाइफ में रखना ही रखना है, ताकि उसी एज में उनकी मैरिज होती है, उसी एज में उनके मेजॉरिटी ऑफ the women जो चिल्ड्रन अपने बच्चे कंसीव करना चाहते हैं वो भी करते हैं। और साथ ही साथ जिक्र करेंगे PCOD का, क्योंकि जब ये दोनों चीज़ें एक साइकिल मिस होता है और रेगुलरली आ भी जाता है और मूड स्विंग्स भी होते हैं, तो कहीं ना कहीं इनकी वजह से जो है फीमेल्स का अपना उस पर फोकस नहीं हो पाता वर्कआउट्स पे। तो Amanjot हमारे साथ जुड़े हैं जो कि फ़िटनेस एक्सपर्ट हैं, फ़िटनेस ट्रेनर हैं और पार्टनर हैं अल्टीमेट फिटनेस Dhakoli जिम में। तो Amanjot से हम जानेंगे कि क्या है PCOD और वर्कआउट कैसे करना चाहिए हमें और menstruation के दौरान भी कैसे करना चाहिए जब पीरियड्स एक्टिवली आ रहे होते हैं।
बहुत ही अच्छी एक्सप्लेनेशन दी आपने, जो एक टाइम पीरियड रहता है फीमेल्स का <clears throat> menstruation cycle वाला, और बहुत ही अच्छा बताया कि उस दौरान में ही उनको अपनी लाइफ भी सेट करनी है और फिज़िकल फिटनेस भी देखनी है, मैरिज भी आ जाती है, बहुत फेजेस भी साथ में देखने पड़ते हैं और ये दिक्कतें भी उनकी चलती रहती हैं। सो जो हम अगर PCOD या PCOS की बात करें, ये जो अगर मैं इसको कहूँ, ये एक डिज़ीज़ है और ये बहुत कॉमन हो गई है अमंग यंग फीमेल्स। इसकी आप एज ग्रुप अगर जाना चाहते हैं, कुछ 18 से 45 साल की एज की जो फीमेल्स होती हैं उनमें आप ये प्रॉब्लम ज़्यादा पाएंगे और ये बहुत कॉमन हो गई है। और इसका जो मेन कारण दिखने को मिलता है that is lifestyle changes हैं हमारे, पॉल्यूशन है, और जो मेन दिक्कतें हैं वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। इसकी जैसे कल भी मेरे पास एक फ़ीमेल आई थी, तो जब मैंने थोड़ा डिस्कस किया उसको आधा घंटा बिठाया, तो थोड़ा जब वो मेरे साथ अपनी बातें शेयर करी उसने, तो उसने मुझे बताया अल्टीमेटली, because India में फ़ीमेल्स थोड़ा शर्मा भी जाती हैं ऐसी चीज़ें डिस्कस करने से ट्रेनर के साथ, स्पेशली किसी मेल ट्रेनर के साथ। बट ये है कि अब इंडिया में ये है ही एक मेल डोमिनेंट इंडस्ट्री, तो इसमें आपको फ़ीमेल्स बहुत कम मिलती हैं, तो इसलिए जो फीमेल हमारे साथ थोड़ा खुलकर इस बारे में बात कर पाती है उनको रिजल्ट्स भी बहुत जल्दी और बहुत अच्छे आते हैं। Because it's like अगर आप डॉक्टर के पास गए हैं और अगर आप अपनी प्रॉब्लम नहीं बता रहे उन्हें तो वो इलाज कैसे करेंगे। सो कल एक फ़ीमेल थी, 21 ईयर्स उनकी एज है, और उन्होंने मुझे खुल के बताया कि yes she has PCOD and PCOS। Because दिक्कत ये होती है कि इसके लिए डॉक्टर्स के पास कोई मेडिसिन नहीं है, सच डायरेक्ट मेडिसिन इसकी कोई बनी नहीं है अभी तक। वो यही कहते हैं इसका इलाज है अपना वेट कम कीजिए, वेट मैनेजमेंट इसका नंबर 1 सोल्यूशन है। सो पहले बात करेंगे कि PCOD PCOS होता क्या है, इसकी फुल फॉर्म क्या है और ये इसके लक्षण क्या हैं, इसके सिम्टम्स, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या आते हैं फीमेल बॉडी पे और क्या क्या दिक्कतें फेस करनी पड़ सकती हैं। सो पहले जो इसकी अगर मैं फुल फॉर्म की बात करूं तो पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ है ये, या इसे आप पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम भी कह सकते हैं। इसमें बेसिकली होता क्या है कि जो फीमेल्स की ओवरीज होती हैं उनके अंदर सिस्ट्स बनने लग जाती हैं और उससे उनकी ओवरीज का साइज़ बड़ा हो जाता है और उससे उनको बहुत तरह की प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं, जिसमें से सबसे जो कॉमन है that is irregular periods. उनको इरेगुलर पीरियड्स आ सकते हैं, मिस हो सकते हैं, हैवी ब्लीडिंग हो सकती है ड्यूरिंग their periods, और उनको एक्ने हो सकता है, और वेट का जो इशू है वो सबसे कॉमन है। इसके अलावा उनको इनफर्टिलिटी इश्यूज आ सकते हैं और उनको हेडेक्स हो सकते हैं। सो इसमें आप इसे कह सकते हैं, ये एक अगर मैं बताऊं तो ये एक एंडोक्राइन जो हमारे ग्लैंड्स होते हैं उसका एक डिसऑर्डर है, एक हार्मोनल इशू है ये एक, उसकी वजह से ये होता है। और इसके जो सिम्टम्स हैं वो मैंने अभी लिस्ट किए आपके सामने। अगर आपको ऐसे इश्यूज दिखने को मिल रहे हैं तो बहुत काफ़ी चांसेस हैं कि आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। यंग फीमेल है, आप ज़रूर डॉक्टर के पास जाइए, किसी गायनी के पास जाइए और उनसे एक बार ज़रूर चेक करवाइए। और अगर इसका इलाज है that is अभी तक डायरेक्ट सीधा इसकी कोई मेडिसिन नहीं है। हाँ, आपको मल्टी डायमेंशनल अप्रोच थोड़ी लेनी पड़ती है कि अगर एक गायनी भी आपको रखना पड़ सकता है, कोई अगर आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन भी होने लग जाती है, इससे आपको कोई स्किन वाला भी कंसल्ट करना पड़ सकता है। एक्ने हो रहा है तब भी आपको किसी स्किन वाले के पास जाना पड़ेगा। वेट मैनेजमेंट के लिए आपको हमारे पास आना पड़ेगा। और डॉक्टर भी, आप खुद से चाहे प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंट करके देख लीजिए, डॉक्टर भी अल्टीमेटली यही कहते हैं कि वेट मैनेजमेंट, वेट को संभालना इस दिक्कत में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपने एक बार वेट कंट्रोल कर लिया, वेट कम कर लिया, ये प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाती है। आप वेट कंट्रोल करना शुरू कीजिए, आप अपनी डाइट से कार्बोहाइड्रेट्स एंड शुगर्स इन्हें एलिमिनेट करना शुरू कीजिए, इन्हें कम करना शुरू कीजिए। उसका कारण ये है कि जो ये सिस्ट्स होती हैं ये बेसिकली जो पलती हैं वो मीठे पे पलती हैं, शुगर पे पलती हैं। तो जब आप इनका खाना देना बंद कर दोगे तो इनका साइज श्रिंक होने लग जाएगा और उससे ये चीज़ दिक्कत काफ़ी हद तक ठीक होनी शुरू हो जाती है। तो सुनने में बहुत गंभीर बीमारी लगती है पर एज सच नहीं है, एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है और आप वेट मैनेजमेंट से और अच्छा फाइबर इंटेक और प्रोटीन इंटेक, एक अच्छे हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ इसे बड़े ईजीली रिजॉल्व कर सकते हैं।
तो मान लीजिए इरेगुलर पीरियड्स आ रहे हों या रेगुलर पीरियड्स आ रहे हों, दोनों केसेस में जब विमेन जिम आती हैं तो उन्हें आप क्या वर्कआउट रिकमेंड करते हैं, उनका क्या आप पैटर्न कैसे क्रिएट करते हैं?
देखिए, इसमें ऐसा है कि अब वही बात आ जाती है थोड़ी शर्माने वाली, या तो खुद ही वो लोग वो 3-4 दिन नहीं आती, और या अगर कोई फीमेल हमें बता देती है कि she is going through her periods and all, so उसका हम वर्कआउट में हमारी तरफ से कोई चेंज नहीं होती। हाँ, अगर वो खुद किसी पर्टिकुलर एक्सरसाइज को लेकर अनकंफर्टेबल हैं, जिस पे नॉर्मली वो एक्सरसाइजें जो होती हैं that is जिन पे पेट पे ज़्यादा जोर पड़े या लेग मूवमेंट कुछ ज़्यादा हो, वो मैंने देखा है कि वो फीमेल्स अवॉइड करती हैं उस दिन पे करना। और मैं मानता हूँ कि जो आ जाती हैं हमारे पास उस दिन में वर्कआउट करने, that are, मैं उन्हें कुछ क्या कहूँ, स्ट्रॉन्ग कहूँगा कि they are strong, कि वो उन दिनों में भी वर्कआउट करने आती हैं हमारे पास और अपनी फिटनेस का ध्यान रखते हैं। अब दिक्कत इसमें जो दूसरा क्वेश्चन आपने मुझसे पूछा कि उस दौरान वर्कआउट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, देखिए ये एक पर्सनल चॉइस है, इसमें मैं नहीं कहता कि हाँ करना चाहिए, because देखिए उनको पेन हो रहा है तो वो हम नहीं कह सकते कि कितना पेन है, एंड it's individual पे डिपेंड भी करती है ये चीज़, किसी को ज़्यादा होगा। मेरी वाइफ she lifts और वो ड्यूरिंग पीरियड्स भी लिफ्टिंग करती है, उसको वो कहती है नहीं मेरे को ज़्यादा पेन नहीं होता, तो वो करती है, उससे कोई प्रॉब्लम मैंने नहीं देखा कि हाँ वो पीरियड्स की वजह से उन्हें जिम मिस किया हो। बट हाँ अगेन I am saying कि ये एक इंडिविजुअल डिसीजन है, I am not कि ये मैं कह रहा हूँ कि नहीं आप करो उस दिन, आप करना चाहिए, आप क्यों नहीं कर रहे। तो बस ये है कि थोड़ा उस दिन पे हमें यही देखने को मिलता है कि फीमेल थोड़ा स्टमक एक्सरसाइजेज और लेग वर्कआउट को अवॉइड करती हैं,
यानी कि majorly abdominal exercises, leg raises, deadlifts, जो भी लोअर बॉडी का वर्कआउट है।
abdominal exercises, बिल्कुल लोअर बॉडी का वर्कआउट बेसिकली जब प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए, ब्लीडिंग हो सकती है, वो सब चीज़ें वो एक होता है दिमाग में उनके, इस वजह से ही फीमेल्स मिस भी करती हैं वो 3-4 दिन का वर्कआउट।
तो आइडियली मतलब अगर पेन ना हो रही हो और ब्लड फ्लो की वजह से, मतलब आप रिकमेंड क्या करना चाहिए? मतलब
रिकमेंडेशन is कि अगर आपको पेन नहीं है तो आप ऐसे अननेसेसरीली जिम मिस करने के लिए उसको एक एक्सक्यूज़ ना बनाएं कि I will not go to the gym because I am having my periods. अगर आपको पेन है वाकई में, अगर आपको लग रहा है कि है ना आप जाओगे तो ब्लीडिंग ज़्यादा हो सकती है, ऐसा कुछ। या कई बार ऐसे भी होता है कि कुछ फीमेल्स को ब्लीडिंग ज़्यादा होती है, कुछ को कम होती है। तो तभी मैं कह रहा हूँ it's a very sensitive thing, और मैं ऐसे बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आप आओ ही, बट हाँ अननेसेसरी उसको एक्सक्यूज़ नहीं बनाना चाहिए, because आपका एक रूटीन चल रहा होता है, आप क्यों उस चीज़ को, because almost अगर आप देखो कि हफ्ते में 6 दिन जिम खुलता है और अगर 4 या 5 दिन पीरियड्स चलते ही हैं और 4 या 5 दिन अगर आप नहीं आए तो इसलिए आपने वीक उड़ा दिया, तो रूटीन भी ख़राब हो जाता है आपका। तो इसलिए आप ज़रूर जिम आएँ और उसका उस दिन आपको वर्कआउट कैसे कराना है that depends on your trainer. आपको सिर्फ बताना है उसको कि हाँ I am on this thing, और वो अपने आप आपका वर्कआउट डिवाइस करेंगे कि उस दिन मैम ठीक है हम आज ये ये चीज़ें नहीं करेंगे, बट हम आपका वर्कआउट मिस नहीं होने देंगे। आपने अगर कुछ गलत भी खाया आज, हम आप उसको बर्न कर देंगे, because normally इन दिनों में जो फीमेल्स होती हैं उनको क्रेविंग्स भी बहुत होती हैं मीठे की और इन सब चीज़ों की, तो आना चाहिए। इवन अगर आप कुछ स्टडीज़ पढ़ोगे तो उसमें ये भी है कि वर्कआउट करना चाहिए, because उससे फिर जो पेन सहने की हमारी जो टॉलरेंस होती है, थ्रेशोल्ड होता है, वो बढ़ता है, स्पेशली लिफ्टिंग के साथ। तो कई स्टडीज़ ये भी हैं कि अगर आप वर्कआउट करेंगे तो आपको ड्यूरिंग वर्कआउट पेन कम होगा।
राइट। तो पीरियड्स के दौरान कार्डियो सजेस्ट ज़्यादा करेंगे या कार्डियो घटाना रिकमेंड करेंगे उन दिनों, या वेट्स करना या अपर बॉडी वर्कआउट? क्या आपको लगता है कि एक मेजर फोकस उन 4 दिनों में हम शिफ्ट कर सकते हैं और बाकी we can make up for it in the rest 20-25 दिन?
देखिए it's individual decision, हमें उनसे ही उनकी जैसे वो डिस्क्रिशन, उनकी डिस्क्रिशन पे है ये चीज़ कि अगर उन्होंने ऐसा कुछ अवॉइड करना है या नहीं। अगर वो हमें कुछ भी नहीं कहते तो हम उन्हें नॉर्मल वर्कआउट करवाते हैं, हम कुछ भी नहीं कहते कि वेट कम उठाना ये वो तो। लेकिन अगर वो कहते हैं कि हाँ सर थोड़ा है तो थोड़ा आज मैं, वो खुद से ही कह देते हैं कि आज मैं लोअर बॉडी वर्कआउट नहीं करूँगी, ठीक है, तो हम ऑब्वियसली वो चीज़ हो जाती है कि हम फिर उनको ज़्यादा हल्का फुल्का कार्डियो करवा के, वार्म अप करवा के, और उनको हम अपर बॉडी वर्कआउट पे उन दिनों के लिए ज़्यादा फोकस कर देते हैं।
ये बहुत सेंसिटिव इशू है और इसके बारे में बहुत लोग बात नहीं करते हैं, जिक्र नहीं करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
पर इस podcast के ज़रिए मुझे है कि अगर बहुत जो हमारे दर्शकों में जितनी भी विमेन हैं, लेडीज़ हैं जो इस प्रोग्राम को सुन रही हैं, उन तक ये बात जाए कि इस पीरियड के दौरान आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक एक्टिव लाइफस्टाइल को अडॉप्ट कर चुके हैं, आप उसकी इंटेंसिटी वेरिएट करके आप अपना वो 4 दिन भी आप प्रोग्रेस कर सकते हैं। वो 4 दिन में हो सकता है कि हाफ केजी वेट <laughs> का भी डिफरेंस पड़ जाए, तो और पेन सहने की कैपेसिटी भी बिल्ड होती है।
बिल्कुल। इसमें एक और आपने अच्छी चीज़ याद दिलाई मुझे, इस उन दिनों में वाटर रिटेंशन भी होता है बॉडी में, थोड़ा सा पफीनेस फेस पे दिखने को मिलता है। तो अगर आप जिम आएंगे, थोड़ा कार्डियो करेंगे, आपको वो ब्लॉटिंग कम देखने को मिलेगी नेक्स्ट वीक में।
You will feel good.
<laughs> Yes, नहीं तो आपका वेट भी बढ़ जाता है टेम्परेरीली, because hormonal issues हैं, वाटर रिटेंशन ब्लॉटिंग हो जाती है उन दिनों में फीमेल्स को।
<laughs> हाँ हाँ।
नहीं, ये बहुत ही एक ज़रूरी बात Amanjot Singh ने हमसे शेयर करी। तो आज का ये वाला जो podcast है ये यहीं तक बहुत अच्छा रहा और अगले टॉपिक के लिए हम अगले podcast में बात करेंगे। हमारे साथ अमनजोत जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Jasvi ji, thank you very much.